हलो प्रेंट्स मैं कवीता आपका स्वागत करती हूँ कवीता जिंदोरी जाएका में आज मैं बनाने जा रही हूँ गुलाब जामुन की सबजी गुलाब जामुन की सबजी खाने में बहुती स्वाधिष्ट होती है और ये बड़े और बच्चों सभी को पसंद आती है काद्रग लहसुन और हरी मिर्च का पैस्ट दो चम्मच ये मैंने काजू और बादाम लिये हैं 15 काजू है और 15 बादाम है इन्हें मैंने पानी में भीगो कर रखा है 5-6 गंटे के लिए दो चम्मच दही धन्या पाउडर जीरा गरम मसाला नमक हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर तेल दो चम्मच मैदा और कुछ खड़े मसाले हैं इसमें मैंने लिये हैं लोंग काली मिर्च बड़ी लाईची पत्थर फूल दालचीनी पनीर को कद्दू कस कर लेते हैं पनीर में हम मावा मिला लेंगे यह दिखिए इसमें हम मैदा भी मिक्स कर लेंगे अब इसे गुलाब जमुन का शेप दे लेंगे इससे मीडियम साइज के गुलाब जमुन बनाएंगे देखिए इस तरह से यह देखिए हमने सारे गुलाब जमुन बना लिये हैं अब हम इन्हें तेल में डिफ्राइ करेंगे तेल में हम एक एक करके गुलाब जमुन डालेंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर डिफ्राइ करना है अगर आप गुलाब जामुन की सबजी पहली बार बना रहे हैं तो एक एक गुलाब जामुन को डीफ्राय करें यहाँ पर मैंने गेस का फ्लेम लो कर दिया है गुलाब जामुन तयार हो रहे हैं जब तक हम टमाटर प्याज और काजु कदाम को अलग अलग मिक्सी में पीस लेंगे गुलाब जामुन को हम एक एक करके पलट लेंगे देखिए गुलाब जामुन गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम इने तेल से बाहर निकाल लेंगे अब हम तड़का लगाएंगे इस चमज से दो चमज तेल लेंगे तड़का लगाने के लिए तेल गर्म होने पर खड़े मसाले डालेंगे और साथ में डालेंगे आधी चमज जीरा अध्रक लाजोन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे इसे हम एक मिनिट तक भूनेंगे यह हमें लो फ्लैम पर भूनना है प्याज का पेस्ट डालेंगे इन्हें हम मेडियम फ्लैम पर लगवग 5 मिनिट तक भूनेंगे इन्हें भूनते हुए हमें 5 मिनिट हो चुके हैं अब इसमें टमाटर डाल देंगे यह मैंने दो टमाटर का पेस्ट बनाया है इसमें लाल मिर्स पाउडर डालेंगे दो चमश आधा चमश दनिया पाउडर आधा चमश हल्दी पाउडर और आधा चमश डालेंगे गरम मसाला इन सभी को हम मिक्स करने के बाद में मीडियम फ्लैम पर तेल छूटने तक पकने देंगे ग्रेवी को पकने में अभी टाइम है और यह बबल्स के साथ चीटे काफी उड़ रहे हैं इसलिए मैं इसे ढख देती हूं इसे हम बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे आप देखेंगे किनारों से तेल छूट चुका है ग्रेवी पक चुकी है अब हम इसमें नमक डाल देंगे दहीं डालेंगे और काजू कदाम का पैस्ट भी डाल लेंगे यह पेस्ट बनाने में मैंने दूट डाला है थोड़ा सा आप चाहें तो दही भी डाल सकते हैं इसे मिक्स कर लें याद रखें दही ग्रेवी के पकने के बाद डालें वरना ग्रेवी फट जाएगी इसमें आधा कप पाने डाल लेंगे ग्रेवी को ड्क कर 2 मुट और पकने देंगे ग्रेवी तैयार होुचुकी है गुलाब जाओं रख लेंगे एक प्लेट में और उपरसे ओपर से कर्ट स्के पनेर डालें गुलाब चमुन की सबजी बनकर तयार है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होते से लाइक कीजिए और वीस्तर की रेसिपी देखने के लिए मेरे चनल को सबस्क्राइब कीजिए थेंक यू